दर्शको आज मैं आपको गरेलों जीवन में सुख शांती और समरुद्धी बढ़ाने के कुछ छोटे-छोटे उपाय कहुंगा। जब भी आपकी घर में रोटी बनती हैं, रोटी बनने की शुरुवात होती हैं, उस समय सबसे पहले गरम तवे के उपर दूद के थोड़े छीटे मारे जाएं, तो उस घर में रहने वाले लोगों को कभी भी गंबिर विमारी का सामदा नहीं करना पड़ता, सबका स्वाफ्य स्वाफ्य ठीक रहता है, इसी तरह यदि हल गुरुवार को पुल्सी के पौदे को दूद से सीचा जाए, तो घर में रहने वाले सभी सदस्यों का स्वाफ्य ठीक रहता है, साथ ही आर्थिक रूप से भी उन्नती या प्रगती होती हैं, दर्शको नियमित रूप से यदि जल में थोड़ा नमग डाल कर घर में पोशाव किया जाए, तो इससे घर के सभी वास्तु दोस्त, तमाव तो पते हैं या वास्तु दोस्त से चुड़े हुए नकारात्मत असर या प्रभाव कम हो जाते हैं, साथ ही घर के सभी दजस्यों का स्वाफ्य ठीक रहता है, भुष आन्थे हैं, समरिद्य के कुछ कोटे उपाय तो,